राजनीतिक लोग इस बात का चिंतन कभी नहीं करते। मैं सब पार्टियों के लिए कह रहा हूं कि आपके वक्तव्य टीवी के जरिए ननकू और रज्जाक के कान में जाते हैं और जब उनमें सत्यता कम होती है तो बड़ी विद्रूप स्थिति पैदा होती है आपके बारे में। हर राजनीतिक दल के सदस्य जोड़ लो, सपा, बसपा, भाजपा, कांग्रेस उत्तर प्रदेश में, बाकी छोड़ो, ओम प्रकाश राजभर की पार्टी और पीस पार्टी अयूब साहब की छोड़ दो, इन्हीं चार का जोड़ लो, इनके दफ्तर से जो क्लेम करते हैं चार पांच छह करोड़ सदस्यों का क्लेम करते हैं ना, और कहते हैं एक एक बच्चा बच्चा हमारा सड़क पर था सेवा में, छह करोड़ आदमी सड़क पर सेवा कर रहा था कोरोना में, इसका मतलब हम उत्तर प्रदेश में नहीं रहते, या हमको नेत्र दोष है, लोग देखते नहीं है क्या, अंधे हैं क्या? आपको त्याग बताना नहीं पड़ेगा, आप त्याग करेंगे तो जिसके लिए करेंगे वो अपने आप आभार व्यक्त करेगा। एटा गाजियाबाद से गाजीपुर और बस्ती से बहराइच तक जय जयकार हो जाएगी। क्या हो रही है जय जयकार? और अगर राजनीतिक दल इतनी सेवा में लगन मगन थे तो ये सामाजिक संगठनों ने किसी ने चप्पल बांटी, किसी ने जूते बांटे, किसी ने सत्तू बांटा, किसी ने गमछा बांटा, वो जानवरों को खिला रहे थे। ऐसी बातें मत किया करिए, घायल मन को और घायल मत करिए कि ना जी हम तो गरीब के लिए तबाह हो गए, बर्बाद हो गए, प्राण त्याग दिया, हम दधीच हो गए। ननकू को रतौंधी नहीं है, रज्जाक को रतौंधी नहीं है, चुनाव में बता देता है ना, सारी टीवी की बहसें गायब हो जाती है फिर चुनाव में। तब ननकू की आत्मा जो कहती है, रज्जाक की आत्मा जो कहती है, वह अंगूठा लगता है। क्या सच नहीं है? उंगली कटा के भगत सिंह मत बनो। मैं एक बात कहता हूं, नपना एक रखो, बार बार मैं बोलता हूं। अगर किसी देश में हम ट्रंप की आलोचना करते हैं, क्यों कि ट्रंप ने कोरोना का मैनेजमेंट ठीक नहीं किया, नाश कर दिया। अच्छा जी, हम राज्यों की आलोचना करते हैं पार्टी के आधार पर, वहां का मुख्यमंत्री ने बर्बाद कर दिया, केजरीवाल ने बर्बाद कर दिया दिल्ली। अरे केजरीवाल फैला रहे कोरोना, लेकिन अगर किसी राज्य ने कोरोना में अच्छा प्रबंधन किया तो हमारा उत्तर क्या होता है? इसमें सरकार का क्या मतलब? अच्छा, खराब हो तो सरकार और अच्छा प्रबंधन हो तो बोले इसमें सरकार का क्या लेना देना भाई, ये तो परमात्मा कृपा है।
नहीं, एक नपने से कपड़ा नापो, अपना कुर्ता भी और दूसरे का कुर्ता कपड़ा भी। इतनी कृपा तो करो, इतनी पारदर्शिता तो रखो, इतनी ईमानदारी तो रखो। और मैं तो एक ही बात जानता हूँ, रोजगार का मसला है, के के भाई कह रहे हैं जुमला है, विवेक साइलस जी का दूसरा तर्क है, अनुभव जी का तीसरा तर्क है, भट्ट साहब का चौथा, मनीष भाई का पांचवा। मैं कहता हूँ मीठा गुड़ खाएगा आदमी तो गूंगा भी होगा तो उसका चेहरा बता देगा कि उसको गुड़ अच्छा लग रहा है, है ना? उसको राजनीतिक वक्ताओं की जरूरत नहीं। जिसको काम मिला होगा उसको किसी पार्टी की सर्टिफिकेशन की जरूरत है क्या? अस्पताल में व्यवस्था ठीक है तो पूरे इलाके को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि पार्टियां क्या कह रही हैं, वो लोग खुश हैं, वो कह रहे भाई व्यवस्था ठीक है। और व्यवस्था खराब हो और सारी पार्टी कहे बहुत अच्छी है तो भी नहीं मानती जनता। ये तो राजनीतिक दलों को गलतफहमियां हो जाती हैं अमा। और एक बात और कहूंगा, बात थोड़ी कड़वी है, सारे राजनीतिक लोग हैं, चुनाव जो सरकारें चुनाव हारती हैं, बड़ी महत्वपूर्ण बात कर रहा हूं मित्र, उनकी राज्य सरकारें ले लो उदाहरण के लिए, उनके यहां भी चार छह महीने पहले विज्ञापन तो यही आता है कि सब कुछ दुरुस्त हो गया, बिल्कुल स्वर्णिम काल चल रहा है, यही ना विज्ञापन दिन भर चलता है। फिर जनता क्यों हरा देती? क्योंकि जमीन पर नहीं हुआ होता है। हुँ? तो अगर जनता का मैंडेट मिल रहा है तो मैं मानता हूँ काम हुआ। जनता का मैंडेट नहीं आया तो काम नहीं हुआ, फिर फाइलों में हुआ होगा। ये तक जान लीजिए। विज्ञापनों से, पार्टी के प्रवक्ताओं के वक्तव्यों से, प्रेस रिलीज से जनमानस नहीं बदलता। मेरे पेट में भूख है तो मुझे पता नहीं होगा। इसलिए मैं कहता हूँ उत्तर प्रदेश में अगर वायुमंडल बदला है तो ये सबके लिए संतोष का विषय नहीं है क्या? हमको जीना यहां है, मरना यहां है, ये हमारी जमीन है, इसमें हमारे बच्चों के हाथ में रोजगार आया। मुझे याद है कोरोना काल में एक बार योगी जी से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा था कि भाई ये जो हजार रुपया दो हजार रुपया महीना ट्रांसफर करने वाला मामला है या अनाज देने वाला है, ये इसका विकल्प नहीं, रोजगार ही इसका विकल्प है, तभी इस संकट से हम लोग पार होंगे। ठीक बात थी। ये दान दक्षिणा से थोड़ी ना चलता है अर्थव्यवस्था। भट्ट साहब ठीक कह रहे, अगर हमको उत्तर प्रदेश में मांग पैदा करनी है बड़ी फैक्ट्री चालू करने के, उनके उत्पादन के लिए, तो उसके लिए गांव में क्रय शक्ति कर, पैदा हो करनी होगी।
क्या शहर के लोग सामान खरीद के उद्योग चला लेंगे? नहीं। ये बड़े सवाल थे और अगर ये सवाल हल हो रहे हैं तो इसमें क्या समस्या है? मैं उन लोगों में से नहीं हूं कि लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे बने तो उसकी आलोचना इसलिए करूं कि समाजवादी पार्टी ने बनाया, और मैं उन लोगों में से भी नहीं हूं कि अगर पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बन रहा तो उसकी आलोचना इसलिए करूं कि ये बीजेपी बना रही है। ना जी ना, वो राजनीति वाले लोग करें दंड फंद, मेरे बस का नहीं। ना मैं हर काम के लिए जवाहरलाल नेहरू को जिम्मेदार ठहराता हूं, और ना मैं ये कांग्रेस का मामला है इसलिए इस पर ना बोलूं, ऐसा भी नहीं मानता। ना, काले को काला और सफेद को सफेद कहने के साहस रखता हूं। मुझे प्रसन्नता हुई। और एक बहस में इसी मंच पर मैंने एक बार कहा था, उसमें हृदय जी हमारे साथ थे, हृदय नारायण दीक्षित जी। सबसे बड़ी बात मुझे जो दिखाई देती है, इस देश में ऐसे ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिनके पास पंद्रह पंद्रह साल के मुख्यमंत्री पद का अनुभव है, पंद्रह पंद्रह साल का। उनके राज्यों का प्रदर्शन जाके देख लीजिए। योगी आदित्यनाथ तो कभी मंत्री भी नहीं रहे थे, जाके देख लीजिए। देश विदेश घूमे हुए मुख्यमंत्री हैं जिनका ग्लोबल एक्सपोजर है, उनके यहां देख लीजिए परिस्थितियां क्या हैं, और हमारे उत्तर प्रदेश में देख लीजिए परिस्थितियां क्या हैं।
जी।
अगर कोरोना नियंत्रण में आया, ये छोटी उपलब्धि है, या इसमें भी पार्टीबाजी हो कि भाई भाजपा के काल में क्यों नियंत्रण में आ गया इसलिए नहीं बोलेंगे, ये कोई तर्क है क्या? अनियंत्रित हो जाता कोरोना तो बोलते ना सब लोग छत पे खड़े होके, तो नियंत्रण में आए तो भी प्रसन्नता व्यक्त कर दो, इसमें संकोच क्यों? अपने प्रदेश के विकास की बात हो, अपने देश के विकास की बात हो, उसमें राजनीतिक गांठों को थोड़ा खोलिए, मन को थोड़ा बड़ा करिए। विपक्ष का अधिकार है सवाल पूछना, उस अधिकार का लोकतंत्र में सम्मान होना ही चाहिए। लेकिन अगर कोई सरकार कभी अच्छा काम करे तो 365 दिन हम आलोचना ही करेंगे, ये भाव भी ठीक नहीं। धन्यवाद।